यश्रस्वी प्रधानमंत्री मारनिय नरेंद्र भाई मुगोदी जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे स्यावर राम चंद्र की जाए स्यावर राम चंद्र की जाए स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशीगण यहाँ उपस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब से खाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिछा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभूत्पुर्व धैरिया अन गिनत बलिदान प्याग और तपश्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए है इस शुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अभी दिव्य मंदीर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरान ये उर्जा ये घड़ी प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जन्वरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जन्वरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उच्छा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश बास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राश्ट अतीद के हर दौं से होंसला लेता हुआ राश्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह तनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहिस से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहाँ राम का काम होता है वहाँ पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिन के आशिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समाएं हमारे आस पास उपस्तित है मैं इनसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतक्यता पूर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमा या चना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कारिय कर नहीं पाए है आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग बिबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यावासी समग्र देश्वासी हर्ष से भर गये लंबे योग से लंबे वियोग से जो आपति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासीों ने सेंकडो वर्षों का दियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम बिराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभुसिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर रेक्त करूँगा भारत की न्याए पालिका का जिसने न्याए की लाज रख ली न्याए के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याए बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान चलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है कल मैसरी राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम प्रयास था वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशाने बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पड़े थी चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मेर रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्कोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगः राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारती आत्मा के कन-कन से जुड़े हुए है राम भारत वास्यों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वास्यों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले 11 दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मौका मिला राम को परिभाशिद करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर यूग में लोगों ने राम को जीया है हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये रामरस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रसका आचमन करते रहे हैं राम कथा असिम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिख्षाएं सब जगह एक समान है प्रिके देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रने हैं साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनय का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ठ अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से ज़्यादा मुश्टिल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावकता के साथ खोला है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए राम लला के इस बन्दिर का निर्मान भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं ये दिर्मान किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजबल भविश के पस पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूँगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनरविचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगाधान है राम सिर्फ हमारे नहीं है राम तो सब के है राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साथियों आज जिस तरफ राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में हैं आज अयोध्या का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुधेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये स्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वाच की भी प्राण प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपून विश्व को है सर्वे भवन्तु सुकेदा ये संकल्प हम सदियों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदिर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विबु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताध्यों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी नहीं कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा है अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर प्रतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वाचियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग धार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो द्यभी आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मन्ने निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यही इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सौगंद लेते है राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राश्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राश्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण है जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राश्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी माँ शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है माँ सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से पड़े हैं निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रतेग भारतिय में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार साथियों आज देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूँ, मैं तो बहुत छोटा हूँ अगर कोई ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक को दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों? लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यानी थे लेकिन जटायू, जटायू जी की मुल्य निष्टा देखिए वे महावली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को प्रास नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चुनोती दी करतब्य की यही पराकास्ता समर्थ सक्षम बव्य दिव्य भारता अधार है और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आईए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कान कान राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभुसी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विक्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाष्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार्प समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वयवशाली और विश्चित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्यों ये भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत युवाश श्रक्ति की पूजी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्तितियां फिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीडी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशान आजित्य को सभल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है परंपरा की पवित्रता और आधुनित्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत समृत्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये बग्य राम मंदिर साख्षी बनेगा भारत के उत्कर्ष का भारत के उद्धे का ये भव्य राम मंदिर साख्षी बनेगा भव्य भारत के अब्युदे का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमाणित हो अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगट्रिक सक्ती से जन्वा हो तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संभव नहीं है ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है सताअब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे है हम सब ने इस यूग का इस कालखन का इतलजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं हम विकास की उचाई पर जाकर ही रहेंगे इसी भाव के साथ राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए आप सभी को बहुत बहुत सुपकाम राए सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम शियावर राम चंद्र की मैं आप से निविदन करूंगा अभी थोड़ा आसन ग्रहन करिये मानने प्रणामंत्री जी यहां से कुबेर तिला की और प्रस्थान करेंगे मानने प्रणामंत्री जी के यहां से स्थान से प्रस्थान के पश्चाथ हमारे महन निर्त को पालदास जी के शिष्ष्यकणूं से नेविदन करूंगा मंच पर आकर उनको नीचे की और ले जाए जानकी दास जी अब मंच पर आगे मारण जी मोहन राव जी भाया जी कहीं मिलेगे मारण ये प्रणामंत्री जी सादू संतों के निकट की और जा रहे हैं मारण ये जाए